Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पत्रकार Mehwish Naz को, उनके स्पेशल गेस्ट होंगे Pakistani Hindu Divik Kumar जी। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, जहां पे ये दोनों ना सिर्फ बात करेंगे हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में, बल्कि चर्चा करेंगे नागरिकता कानून के बारे में, यानी CAA के बारे में। तो ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और मजेदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
किया है पाकिस्तान से Divik Kumar ने। Thank you so much Divik for joining us.
Ji thank you, शुक्रिया मुझे बुलाने के लिए। Thank you.
Pleasure is all mine Divik. आज इस टॉपिक पर हम बात करने जा रहे हैं। CAA का टॉपिक काफी रोज चर्चे में रहा, काफी दिनों तक इस पर बात होती रही, मगर मैं वाकई जानना चाहती हूँ आपकी इस पे राय। और एक तरफ कहा जा रहा है कि CAA का लागू होना हिंदुस्तान में रहने वाले मुसलमानों के साथ बहुत बड़ी ज्यादती है और दूसरी जानिब पाकिस्तान से आने वाले लोगों को इस चीज़ की इजाज़त नहीं देनी चाहिए। ये वाला इख्तिलाफ पाकिस्तान में मौजूद लोगों का और हुकूमत का भी है। आप भी पाकिस्तानी हैं और आप जो है ना हिंदुइज्म से भी बिलोंग करते हैं। मुझे बताएं आप इस अपॉर्चुनिटी को किस तरह अवेल करेंगे, आप क्या डिसीजन लेंगे और दूसरी जानिब क्या ये वाकई इंडिया में रहने वाले मुस्लिम्स के साथ ज्यादती है?
देखिए, ज़्यादती ये किस तरीके से है, क्योंकि ये तो सिटीजनशिप देने का एक्ट है, आप इसमें किसी की भी सिटीजनशिप ले तो नहीं रहे ना, तो बेसिकली आप ज़्यादती तो किसी भी ग्रुप के साथ नहीं कर रहे, मुसलमानों को तो छोड़ें, आप किसी के भी साथ नहीं कर रहे, क्योंकि आप किसी की भी सिटीजनशिप आप वापस नहीं ले रहे, आप उल्टा सिटीजनशिप प्रोवाइड कर रहे हो, आप ग्रांट कर रहे हो किसी को। अब इसके मैं कुछ कानून पे आ जाता हूँ, ठीक है, लॉज पे। फर्स्ट ऑफ ऑल, जो एज अ रेफ्यूजी, जो एक रेफ्यूजी स्टेटस लेके गए, हम स्टेटस लेके किसी दूसरे मुल्क में जाते हैं ना, business visa, work visa, refugee visa, जो रेफ्यूजी स्टेटस लेके 15 अगस्त 1947 से 31 दिसंबर 2014 इस पीरियड के दौरान जो इंडिया में गए हैं रेफ्यूजी स्टेटस लेके, चाहे वो बांग्लादेशी हो, चाहे वो आपके पाकिस्तानी हो, चाहे वो अफगानिस्तान के हो, इन तीन मुल्कों के, इन तीन मुल्कों के जो माइनॉरिटीज हैं, अगर रेफ्यूजी स्टेटस लेके इस टाइम पीरियड के बीच में अगर जो इंडिया गए हैं उनको सिटीजनशिप दी जाएगी। ऐसा नहीं है कि दो, 2014 के बाद जो जा रहा है उनको भी दी जाएगी, 2014 और जिनके पास रेफ्यूजी स्टेटस है उनको। अब इसके अंदर एक चीज आ जाती है, क्या उन लोगों को हक नहीं है अपनी जिंदगी का? क्योंकि when you don't have citizenship and you are living in another country, तो बेसिकली आपके पास कोई बेसिक राइट्स तो नहीं होते, आप प्रॉपर्टी नहीं ले सकते, नौकरी आपको कभी नहीं मिल सकती, आप कभी भी बड़े एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में नहीं जा सकते, ठीक है, आप गवर्नमेंट के जो अ, जो जिसको कहते हैं कि कंट्री के सिस्टम में आप कभी इंटीग्रेट नहीं कर पाते। बैंक अकाउंट्स हो गए, बिजनेसेस हो गए, इवन पॉलिटिक्स हो गए। अब क्या है कि after they will get the citizenship, ये सेम लोगों को पास ये सारे राइट्स भी तो आ जाएंगे ना। They can now buy their house, they can educate their children, they can start a business, they can even fight elections, they can become MLA, MPA और चीफ मिनिस्टर, मिनिस्टर कुछ भी बन सकते हैं, प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर कुछ भी बन सकते हैं वो। उनके पास सारे राइट्स तो आ गए। अब इसमें एक चीज आती है, लोग हमेशा एग्जाम्पल देंगे कि यार लोग तो 2013 में जो आया उसको फिर 14 तक का ये तो मतलब उसका वो होगा। मैंने बोला यार जो 13 में भी आ रहा है तो 24 में जाके ये कानून आया, 11 साल तो उसको वैसे भी ऑलरेडी हो चुके हैं, ठीक है। आप ये देखो जो 2050 में आया हुआ है, 65 की जंग में आया, 71 की जंग में आया, 62 की जंग में आया, अ, या, अ, 1975 या 77 में जो बांग्लादेश में मार्शल लॉ लगा था, उसके दौरान जो बांग्लादेश में जो वहां से भाग के आए, सबसे बड़ा एग्जाम्पल तो शेख हसीना है, जो बांग्लादेश के आज प्राइम मिनिस्टर हैं, ये 12 साल इंडिया में रही हैं एज अ पॉलिटिकल रेफ्यूजी, 12 साल। जब बांग्लादेश में मार्शल लॉ आया था तो शेख मुजीबुर रहमान को जब मार दिया गया, शेख हसीना उस वक्त लंदन में पढ़ रही थी और शेख हसीना को बचा के बांग्लादेश नहीं जाने दिया, क्योंकि श-, श-, अ, शेख मुजीबुर रहमान के सारे खानदान को मार दिया था। सिर्फ ये शेख हसीना बच गई थी क्योंकि ये लंदन में थी। ये फिर इंडिया गई थी और ये 12 साल इंडिया में थी। और जब बांग्लादेश में मार्शल लॉ खत्म हुआ, वापस वो नॉर्मल सी आई, डेमोक्रेसी वापस आई, then she went to her country. ठीक है, तो वो पॉलिटिकल रेफ्यूजी थी, ये दूसरे किस्म के रेफ्यूजी हैं।
Divik, Pakistani, अ, पाकिस्तानियों ने बहुत से पब्लिक रिएक्शंस भी लिए थे, जिसमें पब्लिक का जवाब ये था कि, अ, सीएए जैसे लॉ लागू करने का सबसे बड़ा नुकसान जो है मुस्लिम कम्युनिटी को है, स्पेशली पाकिस्तान जैसे मुल्क को है जो इस वक्त इकोनॉमी की सतह पे है कि फेवर्स नहीं दे सकता। हिंदुस्तान ने इस चीज का फायदा उठाते हुए लोगों को अट्रैक्ट किया है अपनी जानिब, लोगों, अ, मतलब खुद सोर्स ऑफ अट्रैक्शन बना है।
जी देखें, 1947 51 में, अ, पाकिस्तान, वेस्टर्न वेस्ट पाकिस्तान जो आज पाकिस्तान है, इसकी आबादी हिंदुओं की थी 24%, जो कि माइनॉरिटीज की, सॉरी मैं पूरा ओवरऑल कर देता हूँ, ओवरऑल सारी माइनॉरिटीज की 23% थी, ठीक है, जो कि घट के आज की तारीख में 2.7 हो गई। 2.7 में आपके क्रिश्चियंस, हिंदू, सिख्स, बौद्ध, अ, आपके बु-, बुद्धिस्ट, जैन, क्रिस-, ज्यू सब आ जाते हैं इसके अंदर। बांग्लादेश में 1971 में बांग्लादेश में आबादी थी अराउंड 26% हिंदुओं की, आज 8% है। माइनॉरिटीज की, सॉरी मैं हिंदू कह रहा हूं बार बार, माइनॉरिटीज की आज 8% है। अफगानिस्तान 1991 में अफगानिस्तान में 2 लाख हिंदू और सिख बौद्ध थे, आज की तारीख में अफगानिस्तान में 387 इंडिविजुअल्स हैं माइनॉरिटी से जो बिलोंग करते हैं।
तो ये कहाँ गए? इतने सारे लोग इंडिया तो नहीं गए, ना ही इतने सारे लोग अमेरिका या यूरोप गए। अगर हम अब डॉक्यूमेंटेशन और रिकॉर्ड्स को उठा के देखें तो इसका एक बहुत छोटा सा हिस्सा आपका पाकिस्तान से बाहर गया है, बाकी लोग कहाँ गए? उनको मार दिया गया, उनको कन्वर्ट कर दिया गया। तो आप उनको आज़ादी देते हो, तो वही चीज़ हुई है। और प्लस मुसलमानों पे ज्यादती देखें, वो कह रहे हैं कि आपने उसके अंदर मुसलमानों को ऐड नहीं किया, ठीक है, इस लॉ में मुस्लिम्स को ऐड नहीं किया, तो इसीलिए मुसलमानों पे ज्यादती है। ऐसा तो नहीं है कि पूरी दुनिया से जो आएगा उसको उठा के दे देंगे, ऐसा नहीं है। सिर्फ तीन मुल्क, Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, all the three countries are stated Islamic republics, और एक एमिरेट है इस्लामिक एमिरेट, और दो इस्लामिक रिपब्लिक है। तो how can Muslims be subdued to be tortured or forced conversion when the country itself is a Muslim country, Islamic country? आप धर्म परिवर्तन कैसे करोगे मुसलमानों का एक इस्लामिक कंट्री में, और उनके ऊपर एट्रोसिटीज कैसे होंगी? ठीक है, तो आप माइनॉरिटीज पे हो रही हैं और सिर्फ तीन मुल्कों, ऐसा नहीं है कि पूरी दुनिया, ईरान में भी हिंदू रहते हैं, ईरान से तो नहीं बुला रहे, ईरान में पारसी भी रहते हैं, ईरान से क्यों नहीं बुला रहे? कतर में भी रहते हैं, यमन में भी रहते हैं, ओमान में रहते हैं, क्यों नहीं बुला रहे? ये भी सारे बराबर के ही मुल्क हैं। Oman is the basically, Oman तो आपका नेबर है पाकिस्तान का और इंडिया का है। बाय the way, जिनको नहीं पता तो उनको बता दूं, Oman was part of India. तो ये हमारे जो नेहरू चाचा थे, गुला, गुलाबी चाचा, इनको ओमान पसंद नहीं आया, उन्होंने बोला गरम इलाका है दे दो, तो फिर ओमान चला गया। नहीं तो ओमान इंडिया का हिस्सा था, ओमान भी इंडिया से ही निकला है। अच्छा, इसमें एक और चीज मैं ऐड कर दूं, एक और चीज, अ- अगर आप इन तीन मुल्क जो है बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इन तीनों मुल्कों के मुस्लिम्स को कुछ भी मना नहीं है, they can travel to India if and if they want citizenship they can apply citizenship of India under the Citizenship Amendment Act 1955, जिसमें 12 साल में सिटीजनशिप मिलती है।
Divik
तो बेसिकली कल आप इंडिया में सिटीजनशिप अप्लाई करें, आप 12 साल इंडिया में रहें, 12 साल बाद आपको इंडिया की सिटीजनशिप मिल जाएगी। मना किसी को भी नहीं है, एक पर्टिकुलर सेक्शन को, ठीक है, जो के पता, जो के टॉर्चर और प्रताड़ित था, उसको सिर्फ थोड़ी सी ईज दी गई है। ऐसा नहीं है कि मुस्लिम्स को ब्लॉक कर दिया गया, मुस्लिम्स कैन आल्सो अप्लाई, लेकिन उनको 12 साल में मिलेगी, बस ये फर्क है। जी
Divik citizenship amendment act जो है ये तो लागू हो गया, लेकिन अब बात बात की जाए अगर एनआरसी की तो वो भी कहा जा रहा है आने वाले टाइम में हो जाएगा, उसकी क्या डिटेल्स है?
देखा, एनआरसी में भी एक प्रोपागेंडा है जो अपोजिशन इंडिया का फैला रहा है कि इसमें मुसलमानों को, पाकिस्तान इंडिया के सारे मुसलमानों को इंडिया से निकाल दिया जाएगा, निकाल के फेंक देंगे कहीं ना कहीं, पता नहीं कहाँ फेंकेंगे। 25 करोड़ को कहीं फेंक सकता है कोई? अजीब बात है, पता नहीं हवाई बात है। 25 करोड़ को कहाँ फेंकोगे भाई? अब मैं एनआरसी का भी थोड़ा सा इंडियन व्यूअर्स को भी थोड़ा क्लियर कर दूं। एनआरसी सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं ला सकती, अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ें तो इंडिया के। एनआरसी सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं ला सकती। NRC is the subject of state government, ठीक है। तो ये स्टेट गवर्नमेंट्स ला सकती हैं। और आज की तारीख में देखें तो एनआरसी की इम्प्लीमेंटेशन शुरू हो चुकी है in all the BJP states. जो जो स्टेट, जिन स्टेट्स में बीजेपी है या बीजेपी से जो एनडीए हो गई या जो लाइक माइंडेड पॉलिटिकल पार्टीज की जो स्टेट्स हैं, जैसे उड़ीसा हो गया, मैं थोड़ा उड़ीसा का एग्जांपल गलत दे गया, उड़ीसा में एनआरसी अप्लाई नहीं हो रहा, जैसे दूसरे स्टेट्स हो गए जहां पर बीजेपी की गवर्नमेंट नहीं है but they are implementing NRC. Currently India के 17 से 18 स्टेट्स में एनआरसी की इंप्लीमेंटेशन चल रही है। <coughs> बेसिकली एनआरसी में it is a national register of citizen. National register इतना सिंपल तीन लफ्ज है, किसको समझ में नहीं आ रहा है। एक रजिस्टर है जिसमें सारे सिटीजन का डेटा होगा, सीरियल वाइज नाम होंगे, उनके पेरेंट्स के नाम होंगे, उनका आधार कार्ड नंबर होगा, उनका बायोमेट्रिक होगा, उनके एड्रेसेस होंगे, फोन नंबर होंगे, तस्वीर होगी और कुछ भी नहीं। नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन, किसको बात ये समझ में नहीं आ रही तीन लफ्ज। अब क्या है, जब आप ये करेंगे, जिनके पास आधार कार्ड नहीं है, जिनके पास बैंक अकाउंट नहीं है, तो basically they are illegal immigrants, जो कि रोहिंग्या या बांग्लादेशी हैं, जो बॉर्डर क्रॉस करके आते हैं, ठीक है। वो जब आइडेंटिफाई हो गया कि यार जैसे यूपी में, यूपी में 9000 इलीगल इमिग्रेंट्स को आइडेंटिफाई किया गया है, अभी और भी करेंगे क्योंकि यूपी तो बहुत बड़ा है। तो जब एनआरसी कंप्लीट हो जाएगा तो 9000 को उठा के म्यांमार में डाल देंगे, जो म्यांमार के होंगे म्यांमार में डाल देंगे, जो बांग्लादेश के होंगे उनको बांग्लादेश में डाल देंगे, जो कि इलीगल है। अब सिमिलरली मैं इसमें एक और चीज लिखा, अब लोग बोलते हैं इसमें मुसलमानों को निकाल देंगे, इलीगल इमिग्रेंट्स लिखा हुआ है, कहीं पे ये नहीं लिखा हुआ कि illegal Muslim immigrants, illegal immigrants, illegal immigrant अगर नेपाल से कोई हिंदू, पाकिस्तान से कोई हिंदू इलीगली इंडिया जाएगा तो उसको भी एनआरसी के तहत निकाल दिया जाएगा। It is illegal.
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Mehwish Naz और Divik Kumar का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, खासकर Divik Kumar जी जो कि एक Pakistani हिंदू होके सीएए यानी नागरिकता कानून को समझते हैं, पर वहीं कुछ हमारे देश में रह रहे शांति दूत आज भी कंफ्यूज हैं या फिर कहें आज भी उनको नागरिकता कानून से तकलीफ है। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर दें ताकि हम अपनी latest इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.